बश्कार दोस्तों आउ सिखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये खुबसूरत सा कैप डिजाइन लाए हूँ देखिए कितना खुबसूरत है ये इसे मैंने मीडियम सायश का बनाया है यदि आपको बड़ा बनाना हूँ या छोटा बनाना हूँ तो मैंने ये जो डिज आठ है इसमें इस डिजाइन कैप में 13 गुटके पड़े हुए है देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तर ग्यारा बारा तेरा तो मैंने इसमें 13 डिजाइन डाला है तो यदि आपको छोटा या बड़ा बनाना हो तो आप आठ के मल्टिपल में फंदे कम या अधिक कर सकते हैं तो यह डिजाइन अच्छी तरह सेट हो जाएगा बनाना बहुत ही आसान है और देखिए कितना फुसुरत है और यह सिर में आसानी से फिट हो जाता है यह मीरियम साइच के लिए मैंने बनाया है तो इसके लिए मैंने 104 फंदे डाले हैं तो चलिए फ्राइंस हम बनाते हैं यदि आपको बड़ा बनाना हो तो आप आठ के मल्टिपल में फंदे बढ़ा दीजेगा घटाना हो तो आठ के मल्टिपल में फंदे घटाएगा मैंने इसे 104 फंदे में बनाया है तो चलिए फ्राइंस हम क्याप बनाते हैं दो लाइन मैंने बुन लिया है पहले लाइन में सबी फंदे को उल्टा बुना है और दूसरी लाइन में सबी फंदे को सीधा देखे ये हमारा रॉंग साइड है और ये हमारा राइट साइड है याने सामने की तरफ से अब ये हम तीसरा लाइन है और अब हम दो फंदा सीधा पुनेंगे एक, दो, फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदा उल्डा, उन दूसरी और दो फंदा सीधा, उन अपनी और दो फंदा उल्डा, तो इन ही चार फंदों को, यानि दो फंदा सीधा, और दो फंदा उल्डा, इन ही चार फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है दोफंदा सीधा बुनना है, दोफंदा उल्टा बुनना है, दोफंदा उल्टा तो हमने दोफंदा सीधा, दोफंदा उल्टा, दोफंदा सीधा, दोफंदा उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट ले अब ये हमने इधर से दो फंदा सीधा बुना था अब रांग साइड से ये दोनों फंदे उल्टे हैं तो इन्हें हम उल्टा बुलेंगे तो दो फंदा उल्टा फिर उन दूसरी और करेंगे अब देखिए ये दो फंदे सीधे हैं तो इन्हें हम सीधा बुलेंगे फिर दो फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा अब जो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं उस पर सीधा और जो फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं उस पर उल्टा बुनते हुए हम लाइन कम्प्लीट कर लेंगे तो हमने पहले लाइन में सबी फंदे, उल्टे दूसरी लाइन में सबी फंदे, तीसरी लाइन से हमने दू फंदा उल्टा, दू फंदा सीधा, दू फंदा उल्टा, दू बंदा सीधा, यानि डबल रिब में बॉडर बनाना शुरू किया, और रांक साइट से भी जो सीधा था उस पे सीधा और जो उल्टा था उस पे उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्ल बनाएं आपको दिखाती। फिर हम दिखः गें चोंबरूर। मेने डबल रिप में बनाते होएं। और अब हम पहले फंदे को ऐसे नीट वाइस राई डालेंगे, स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और सभी फंदों को उल्टा बुलेंगे. इस पूरी लाइन को हमें उल्टा बुलना है, तो मैं उल्टा बुल लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ, तो हमने सभी फंदे उल्टे बुल लिए, अब हम रॉंग साइड में आ जाते हैं, और अब हम सभी फंदों को सीधा बुलेंगे. यह हमारा दस्वा लाइन है, और हम इस लाइन में सभी फंदों को सीधा बुलेंगे. मैं सीधा बुल लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है. तो देखिए फ्रैंट्स हम सामने की तरफ हैं, हमने बार्डर कम्प्रिट कर लिया है, अब हम अपना दूसरा कलर अटैच कर लेंगे. और दूसरे कलर के उन से पांच फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पांच. पांच फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, अगला फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे. तो इन्ही आठ फंदों को हमें पूरी सलाई में दूराना है, पांच फंदे को हमें सीधा बुनेंगे, अगले फंदे को स्लिप करेंगे छटे फंदे को स्लिप करेंगे साथवे फंदे को सीधा फिर आठवे फंदे को स्लिप करेंगे फिर इन्ही आठ फंदों को हम फिर से रिपीट करेंगे पाँच फंदा सीधा छटे फंदे को स्लिप करेंगे साथवे फंदे को सीधा बुनेंगे और आठवे फंदे को स्लिप करेंगे फिर पांच फंदे सीधा एक दो तीन चार पांच छटे फंदे को स्लिप करेंगे साथवे फंदे को सीधा बुनेंगे फिर आठवे फंदे को सिधा बुनेंगे फिर आठवे फंदे को सिधा करेंगे तो हमने पहली लाइन कंप्लीट कर ली अब हम रॉंक साइड में आ जाते हैं तो slip किये हुए फंदे को slip कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, और बुने हुए फंदे को सीधा बनेगे, फिर उन अपनी ओर slip किये हुए फंदे को slip करेंगे, उन दूसरी ओर बुने हुए फंदे को सीधा बनेगे, उन अपनी ओर slip किये हुए फंदे को slip करेंगे, उन दूस दूसरी और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर उनको अपनी और करेंगे, स्लिप के हुए फंदे को सीधा बुनेंगे, तो इन ही आठ फंदो को दूराते हुए पूरी लाइन हम कंप्लीट करेंगे, तो हमने बुने हुए फंदे को सीधा बुनते हुए और करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लिए अब हम फिर सामने की तरफ आ गया है और बॉर्डर के बाद ये तीसरा लाइन है तो हम फिर अपने दूसरे कलर के उन से पांच फंदा सीधा बनेंगे एक दो तीन चार पांच फिर अगले फंदे को सिधा बनेंगे नेक्स्ट फंदे को सिधा बनेंगे यानि अपने पहले लाइन को ही हम दूराएंगे पांच फंदा सीधा बनेंगे नेक्स्ट फंदे को सिलिप करेंगे फिर अगला फंदा सीधा फिर नेक्स्ट फंदे को सिलिप करेंगे तो इन्ही आठ फंदो को दूराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे तो मैंने आठों फंदो को दूराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर ली अब हम रॉं साइट में हम अपने दूसरे लाइन को ही दोराएंगे यानि स्लिप के हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे उन दूसरी और करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा उन अपनी और स्लिप के हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे इसी तरह बुनते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे तो हमने चार लाइन कम्प्लीट कर लिया पाचवी लाइन में हम अपने प्राइमरी कलर से सभी फंदों को सीधा बुनेंगे बुने हुए फंदे को, स्लिप की हुए फंदे को, सभी फंदों को हमें सीधा बुन लेना तो लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो पाचवी लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया अब हम wrong side में हैं और ये हमारा छठा line है पाडर के बाद से तो इस line में हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे अब ये हमारा सात्वा line है और सामने से है पहला फंदा हम अपने secondary color के उन से सीधा बुनेंगे अगले फंदे को slip करेंगे next फंदा सीधा फिर हम slip करेंगे और अब पांच फंदे हम सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार पांच पहले फंदे को छोड़ देंगे और इन आठ फंदों को हम दोराएंगे यानि एक फंदा हम slip करेंगे next फंदा सीधा फिर slip फिर देखिए ये 3 फंदे जो हमने slip किये थे उसके दोनों side वाले इन 5 फंदो को हम सीधा बनेगे 3 फंदे ये हुए और 2 फंदे side वाले 5 फंदो को हम सीधा बनेगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर next फंदा slip करेंगे अगला फंदा सीधा फिर slip करेंगे फिर अगले पांच फंदे सीधे फिर slip करना है सीधा बुढ़ना है फिर slip करना है नेक्स्ट पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच तो इन्ही आठ फंदो को दोराते हुए पूरी लाइन कम्पलीट करेंगे तो हमने एक फंदा स्लिप किया फिर सीधा बुणा फिर स्लिप किया अब देखें लास्ट में चार पंदे बचे हैं इन्हें हम सीधा बुण लेंगे रॉंग साइट से बुने हुए फंदे सीधा बुनने हैं बुने हुए फंदे सीधा उन अपनी ओर करेंगे स्लिप किया फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी ओर करेंगे बुना हुआ फंदा सीधा उन अपनी और स्लिप के हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुना हुआ फंदा सीधा तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लेट करेंगे नाइन्थ रोओ और सामने से तो नाइन्थ रोओ में हम अपने सेवन्थ रोओ को ही दूराएंगे एक फंदा सीधा फिर सीधा फिर सर्लिप करना है फिर पंदे सीधे एक दू तीन चार पांश नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है फिर सीधा बुनना है फिर स्लिप फिर पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है फिर सीधा बुनना है फिर स्लिप करना है फिर पांच फंदे सीधे तो पहले फंदे को छोड़ कर इन ही आठ फंदो को हमें पूरी स्लाई में दोराना है प्रांग साइट से बुने हुए फंदे सीधा बुनेंगे उन अपनी ओर करेंगे स्लिप के हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी ओर करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा उन अपनी ओर स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी ओर बुने हुए फंदे को सीधा इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे ग्यारवे लाइन में हम अपने प्राइमरी कलर के उनसे सभी फंदो को सीधा गुने लेए प्राइमरी कलर के उनसे सभी फंदो को सीधा तो ग्यारवी लाइन में हमने सभी फंदो को सीधा बुन लिया अब बारहवी लाइन में हम सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे तो इन्ही एक से बारह लाइन को हमें रिपीट करना है तो देखिए फ्रैंट्स इन्ही बारह लाइनों को दूराते हुए मैंने साड़े साथ इंच कम्प्लीट कर लिया है और अब हम इसकी घटाई करेंगे तो इसके लिए नौ फंदे को उल्टा बुनेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ और फिर तीन फंदो को हमें एक साथ लेंगे एक दो तीन और तीनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे फिर हम अठारा फंदो को बुनेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा को नौ ध। 16, 17 और 18 अठारा फंदों को बुनने के बाद फिर हम 3 फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 3 का एक कर लेंगे तो 3 फंदों को हमने 3 का एक किया अब फिर हम 18 फंदों को उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तीर, जोदव, पंद्र, शूल, 17 और 18 फंदों को उल्टा बुनने के बाद 3 फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 3 का एक कर लेंगे फिर हम 18 फंदों को उल्टा बुनेंगे फिर तीन फंदों को उल्टा बुनते हुए 3 का एक कर लेंगे फिर हम 18 फंदों को उल्टा बुनेंगे अब फिर हम 3 फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 3 का एक करेंगे अब लास्ट में 8 फंदे बचेंगे जिनें हम उल्टा बुनेंगे रॉंग साइट से हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे इसने 6 फंदों को उल्टा बुन लिया अब हम फिर सामने की तरफ आ गए हैं तो पिष्ली लाइन में हमने 9 फंदों को उल्टा बुना था इस लाइन में हम 8 फंदों को उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे पिछले लाइन में हमने अठारा फंदों को बुना था अब की हम सोला फंदों को उल्टा बुनेंगे चौदा, पंद्रा और सोला तो सोला फंदों को हमने उल्टा बुन लिया अब फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे अब फिर हम सोला फंदों को उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन काएक करेंगे फिर हम सोला फंदों को उल्टा बुनेंगे तो सोला फंदों को हमने उल्टा बुन दिया अब देखिए फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे फिर सोला फंदों को हम उल्टा बुनेंगे तो 16 फंदों को हमने उल्टा बुन लिया अब फिर हम 3 फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 3 का एक करेंगे अब लास्ट में 7 फंदे बचेंगे जिने हम उल्टा बुन लेंगे और रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टें अब हम फिर सामने की तरफ आ गए तो पिछली लाइन में हमने आठ फंदे बुने थे तो इस लाइन में हम एक फंदा कम यानि की साथ फंदा उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और साथ और फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे पिछली लाइन में हमने सोला फंदे बुने थे तो अब की एक फंदा इधर घट गया है और एक फंदा हमें यहाँ पे घट आना है तो बीश हैं बच गया है चौदा फंदे तो हम चौदा फंदों को उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और चौदा चौदा फंदों को हमने उल्टा बुना, अब देखिए हमें फिर यहाँ पे तीन फंदों को एक करना है तो तीन फंदों को हम लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे फिर यहां पे चुकी एक फंदा यहां घटा और एक फंदा हमें यहां घटाना है तो हम 14 फंदों को उल्टा बुनेंगे दो फंदे हमारे घट गए 16 फंदे से दो फंदे घट गए तो बचे 14 फंदे तो 14 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे तो हमने 14 फंदों को उल्टा बुन लिया, देखियें, फिर हम घटाने वाले जगापे आ गये हैं, तो 3 फंदों को एक साथ लेंगे, और उल्टा बुनते हुए 3 काएक करेंगे, तो हर सिधी लाइन में 1 फंदे इस साइट से, 1 फंदे इस साइट से गटते जाएंगे, और हर लाइन में दो फंदे कम हो गए 18 से हमने शुरू किया था तो 18 फिर 16 और इस लाइन में 14 तो इस तरह हर सीधी लाइन में दो दो फंदे घटते जाएंगे तो फ्रेंट्स आप भी घटाएए और मैं भी घटाती हूं तो देखिए फ्रेंट्स हमारी ये जो पांच पॉइंट है एक, दो, तीन, चार और पांच तो इन पांचों पॉइंट में हमने हर सीधी लाइन में तीन फंदे का एक फंदा किया तो साइट से एक फंदे घटे और बीच से एक इधर से फंदा घटा यानि कि बीच से दो फंदे घटे तो हमने कुल देखिए एक, दो, तीन, चार, पा तो यह 9 सीधे उल्टे फंदों की धारी आ गई है यानि हमने 9 बार फंदे घटाया है और इस समय हम 10 मा बार घटाने जा रहे हैं तो दसमी बार में हम 3-3 फंदों को एक साथ लेंगे 3 फंदों को एक साथ लिया और 3 का एक किया नेक्स्ट देखिए हमारे ये दूसरा पॉइंट है तो तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए तीन का एक अब ये हमारा तीसरा पॉइंट है तो तीन फंदों को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए तीन का एक अब ये चौथा पॉइंट है, तीन फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए तीन का एक, अब लास्ट में दू ही फंदे बचे हैं, तीन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दू का एक करेंगे, रॉंग साइट से हम सबी फंदों को तो अब हमारी सलाई पर सिर्फ 5 ही पंदे रहे गया है और हमने अब हम क्या करेंगे कि धागे को थोड़ा लंबा कातेंगे धागे को थोड़ा लंबा कातेंगे और इसे सुई में डाल देंगे तो हमने सूी में धागा डाल लिया अब फंदो को हम इस सूी पर उतार लिया और अब इसको ऐसे खिचेंगे और एक बार और सूी को इन फंदों के अंदर से ऐसे निकाल लेंगे तो देखिए हमारे ये उपर से ये ऐसा दिखाए देगा अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो एक बार हम ये देखिए जो उल्टे फंदो की धारी आई है तो एक बार इस साइड में ऐसे डालेंगे और एक बार इस साइड में फिर एक बार इस साइड में ऐसे और एक बार ऐसे दूसरी साइड में एक बार इस साइड में और एक बाद इस साइट में प्तिक लाइन में हम ऐसे सिलाई करेंगे दिखे यह उपर से ऐसे दिखाए देगा और अब हम नीचे की तरफ से लाई करेंगे एक बार इस सैट में और एक बार दूसरे सैट में पूरे फंदे को ऐसे उठाएंगे इधर से भी और एक बार इधर से भी ऐसे ही करते हुए हम पूरी सिराई कर ल живот झाल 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 झाल